सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा पहला मैं हिना कार्तिक फरसान स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel Hinu vlogs Uttarakhandi में। तो मैं आज आ गई हूँ फिर से एक नए वीडियो के साथ और नए वीडियो की स्टार्टिंग कर रही हूँ मैं अपने ससुर जी और सासू माँ के साथ। तो आप लोग सोच रहे होंगे आज मम्मी पापा को बगल में क्यों बिठाया हुआ है, तो मैंने स्टार्टिंग में सास ससुर इसलिए बोला क्योंकि काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये मेरे मम्मी पापा है या सास ससुर हैं। तो उसका जवाब भी आज आपको इस वीडियो में मिल रहा है। तो ये मेरे सास ससुर हैं, तो लेकिन मैं इनको मम्मी पापा कह के ही बुलाती हूँ, तो मुझे यही अच्छा लगता है। तो मैं आज जो वीडियो लेके आ रही हूँ ना, आपके बहुत सारे कमेंट आने के बाद मैं ये वीडियो लेके आ रही हूँ और पर्सनली भी मुझे लोग मिल रहे थे तो मुझसे ये क्वेश्चन पूछ रहे थे। और जो मैंने पहले वीडियो पे बताया था, तो मैंने आज मैं जो वीडियो है वैसे रियल में इनकम से रिलेटेड लेके आ रही हूँ। तो मैंने पहले बहुत पहले जब मैं बैंक से रुपये निकाल रही थी, जब हमने शॉप की दुकान का उद्घाटन किया मम्मी की दुकान का, तो उस टाइम निकाला, तो उस टाइम मैंने बोला था अभी आप अंदाजा कर लो और बाद में मैं बताऊंगी, तो मैं बता नहीं पाई, कुछ रीजन था उसका ऐसी। तो आप लोगों के बाद में कमेंट आ रहे थे बताओ करके, पर्सनली लोग बोल रहे थे हम लोग वेट कर रहे थे उस वीडियो का और आपने अभी तक बताया नहीं है। तो ये वीडियो थोड़ी सी लेट आ रही है इसलिए माफी मांगती हूँ। तो इनकम से रिलेटेड वीडियो मुझे बनाने का कोई शौक नहीं है, ना ही मैं आपके सामने दिखावा कर रही हूँ। तो मेरा ये एक मोटिवेट है, मतलब जो नए क्रिएटर है यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं उनके लिए एक मोटिवेशन है। और भी लोग काफी पूछते हैं कि यूट्यूब पर कोई लोग जैसे गांव के सोचते हैं ना ये खाली वीडियो बना रही है, उन्हें पता नहीं होता कि यूट्यूब से भी पैसे कमाए जाते। तो हाँ, यूट्यूब से भी इनकम आती है, अगर आप मेहनत करो तो आपको भी पर मंथ है वही लगा लो गवर्नमेंट जॉब के बराबर आपको मिल जाती है। और इसमें आप अपना वीडियो पूरा एंजॉय भी कर सकते हो फैमिली के साथ ट्रिपिंग वगैरह वही। और मेरे ब्लॉग तो वही रहते हैं, थोड़े बहुत ट्रिप के रहते हैं, बाकी मेरे फैमिली ब्लॉग्स रहते हैं। तो मैं आपको अपनी इनकम दिखाती हूँ जो कि मेरे इस मंथ की है। तो ये रही मेरी इस मंथ की इनकम। तो मैं वीडियो लेट बना रही हूँ, लेकिन ये इस मंथ पिछले मंथ आ गई थी, इस मंथ की। अब वैसे करके यूट्यूब से 21 तारीख को रिलीज हो जाते हैं, मतलब वहां से रुपये आ जाते हैं, बट अकाउंट में वही 25 26 लास्ट 27 28 तक पहुंच जाते हैं। तो अभी इस महीने की तो आई नहीं है, ये पिछले महीने की है, तो बैंक से मैंने कल ही निकाले थे, इसलिए मैं आपको आज दिखा रही हूँ। तो ये एक एक गड्डी मम्मी पापा को थमा देते हैं थोड़ी देर के लिए, फिर छीन लेंगे। हाँ छीनूंगे।
ये छीने हो गया हमारा हो गया चल ले।
चल रहे हैं बोल पापा कहाँ जा रहे हैं घूमने। और मम्मी पापा ने मुझे इतना सपोर्ट कर रखा है वीडियो बनाने के लिए, और मिस्टर जी मतलब मेरी पूरी फैमिली ने सपोर्ट किया है। तो हम इस इनकम का क्या करेंगे जब फैमिली की खुशी है तो वही होती है जो ज्वाइंट फैमिली होती है ना, मिलजुल के रहना इसी को बोलते हैं ना मम्मी।
हाँ।
सब चीज में दुख हो, दुख में भी साथ देना चाहिए, सुख हो तो अभी हमारे पास ये सुख ही मान सकते हैं हम लोग ना, हम लोग इतने मिडिल क्लास के भी नहीं है कि हमारे पास खाने के लिए नहीं है, तो हम लोग ठीक ठाक हैं। तो ये सब थोड़ा बहुत ना यूट्यूब से भी हो रहा है अभी। और इनकम करना, मैंने जो मेरी यूट्यूब की इनकम स्टार्ट हुई वो मेरी हुई दिसंबर से, मतलब दिसंबर में मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया था, उससे तो डॉलर बनना तब स्टार्ट हुआ, लेकिन मेरी पहली इनकम आई थी फरवरी के टाइम पे नाइन टू टेन के बीच में आई थी, नौ से दस हज़ार के बीच में आई थी। यूट्यूब का एक नियम है कि हम अपनी इनकम के बारे में नहीं बता सकते, ये उसके खिलाफ है, लेकिन मैं फिर भी आपको बता रही हूँ। तो मेरी जो फर्स्ट सैलरी आई थी वो नौ से दस हज़ार के बीच में आई थी। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट मंथ पर आई थी वो लगभग मेरे fifteen to sixteen, fifteen to eighteen के बीच में ऐसी आ रखी थी, मुझे ज़्यादा याद नहीं है। तो धीरे धीरे करके सब्सक्राइबर भी बढ़ने लगे और धीरे धीरे करके जो यूट्यूब की इनकम है वो भी बढ़ने लगी और इस बार की इनकम ही आ रखी है। कितनी आई होगी आप लोग अंदाज़ा लगाओ तो थोड़ा सा वीडियो मेरा, मेरे बताने से पहले तो उससे पहले मैं और बता देती हूँ। तो जो वीडियो मैंने आपको दिखाई थी ना एसबीआई से निकालने वाली, उस पर मतलब आप लोगों ने वैसे अंदाज़ा लगा लिया था, काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे। तो उस टाइम पर वो जो मैंने निकाल रखे थे वो साठ से सत्तर के बीच में थे, साठ से सत्तर हज़ार के बीच में थे। और अभी जो ये है ये है पिचानबे से एक लाख के बीच में। बाकी मैं आपको जो मेरे यूट्यूब में जो दोस्त हैं, मतलब जो क्रिएटर हैं छोटे से और बड़े लोग भी, तो बड़े लोगों को तो पता होगा जो नए क्रिएटर हैं यूट्यूब पे जो आजकल वीडियो बनाना स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैं उनको बता देती हूँ। सब्सक्राइबर हमारे लिए मेन तो है, बट हमारे ना जो इनकम आती है वो व्यूज़ पर डिपेंड करती है। जैसे मेरे सब्सक्राइबर छिहत्तर हज़ार हो रखे हैं, तो अगर मेरी वीडियो पे छिहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर होके अगर एक ही हज़ार व्यूज आएंगे जब, तो हमारी इनकम इतनी नहीं आ सकती। और हमारे दो हज़ार सब्सक्राइबर होने पे हमारी वीडियो पे व्यूज़ तीस चालीस हज़ार आते हैं, तो आपकी इनकम अगर हर वीडियो पे आपके तीस चालीस हज़ार व्यूज आते हैं तो आपकी इनकम थर्टी टू फोर्टी के बीच में आएगी, इतना होता है। बाकी अब थोड़ा बहुत मम्मी मैं ही बकबकाहट कर रही हूँ, थोड़ा बहुत इधर उधर से भी जान लेते हैं। मम्मी तो गड्डी ऐसी <laughs> सोच में पड़ गई मम्मी तो। तो थोड़ा पापा से पूछते हैं मेरी इनकम हाथ में आके। वैसे तो जो फर्स्ट इनकम थी वो तो मैंने जो जब मेरे पास आई थी ना, मैंने सबसे पहले ऊपर अपने जो घर के देवता होते हैं उन वहाँ चढ़ा दिया था। और इधर उधर जो भी मंदिर पर हम लोग गए थे सब जगह हमने घर पर चढ़ा रखा है, और कभी बुलावा होगा तो वहाँ भी हम चढ़ावा चढ़ाएंगे। तो अब ना थोड़ा सा पापा से पूछते हैं आपको कैसा लगा इनकम देखकर, और जो नए क्रिएटर हैं जो हमारे इसमें कमेंट करते हैं आपकी वीडियो हम देखते हैं और हमने भी स्टार्ट कर लिया, तो उनको क्या बोलना चाहोगे? जो बहुएं हैं, बहुएं के सास ससुर भी देखेंगे, बेटियों के मम्मी पापा भी देखेंगे, आ, क्योंकि लड़कों को तो सभी बनाने देते हैं, ज़्यादातर किसी को मना होता नहीं है, लड़कियों पर थोड़ा सा पाबंदी होती है ना, तो इसलिए।
हाँ, सबसे पहले तो आप लोगों को धन्यवाद। कर्म ही पूजा है, कर्म ही फल है। कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, फल तो एक दिन मिल ही जाएगा। जैसे बोओगे वैसे टीपना ही पड़ेगा, वो तो हुआ है कहीं भी। ठीक है, मेरे को बहुत अच्छा लगा, ऐसे आगे बढ़ते रहो। और जो नए नए आजकल जो ये वो बन रहे हैं यूट्यूबर, उनको भी मेरी आशीर्वाद है। तुम भी मतलब मेहनत करो, लगन करो, किसी की मत सुनो। दुनिया क्या क्या बोलती है, क्या क्या नहीं बोलती है, उनकी बातों पर मत जाओ। जिस जिस पर अटल हो तो अटल रहो उसी पर, एक दिन पक्का तुम भी जो है कामयाब बनोगे।
पापा ने आप लोगों को बता दिया और ये बात सही है कि पापा ने हम पर कभी रोक टोक की नहीं है, हमेशा सपोर्ट किया है हमें घूमने कहीं भी जाने के लिए। चाहे मतलब चलो बेटों को तो कभी नहीं की, हम बहुओं को भी कभी नहीं किया है और हमें बेटी ही माना है। तो पापा जब भी कोई लोग आते हैं ना तो लोग अब होते ही गाँव के लोग बोलते हैं तो पापा बोलते हैं मेरे बहुएं नहीं है, मेरी तीन बेटियां हैं, दीदी होगी, मैं होगी और देवरानी जी, बेटियां ही बोलते हैं। और हम अब जो इस ज़माने पढ़े लिखे इंसान तो बेवकूफ़ी वाले हरकतें क्यों करें, क्योंकि बेटियाँ भी बराबर ही आजकल ज़्यादा सब चीज़ तो लड़कियां ही कर रही है ना, तो इस चीज़ में भी थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहिए। और हमारे उत्तराखंड में तो ऐसी ही ज़्यादातर जहाँ लड़कियां पिछड़े क्षेत्र की गांव साइड के ना कोई बनाने नहीं देते और बेटियों को फिर भी थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है बट बहुओं को नहीं मिलता है। तो मुझे मैं भगवान का शुक्रिया कहूँगी कि मुझे इतनी अच्छी फैमिली मिली जहाँ मुझे इतना सपोर्ट मिला। और सबसे मेन बात तो कि ना मेरे पहले से कोई मुझे कोई नहीं जानता था, मेरी कुछ पहचान नहीं थी, ठीक है। मेन नॉर्मली थी मैं भी, जैसे आप लोग हो, आप में भी कोई यूट्यूबर देख रहा होगा। फिर धीरे जब मेरी शादी हुई उसके बाद मेरे पति ने और मेरे सास ससुर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, देवर जी ने भी, फिर देवरानी तो आजकल आ रखी है, अब आजकल उन्हें भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो आप लोग उनके वीडियो भी देखते होंगे, आजकल धीरे धीरे करके देवरानी जी बनाने लग गई है। अब थोड़ा सा मम्मी से भी जान लेते हैं, मम्मी क्या कहना चाहते हैं।
क्या बोलो यार, बताओ। सबसे पहले मेरे से बड़ों को मेरा पहला, छोटों को मेरा प्यार। और आज मेरी बहू ने मेरे हाथ में नोटे थमा रखे हैं, बहुत खुश लग रही हूँ मैं भी, देख ही रहे होंगे आप लोग।
पहली इनकम की, लेकिन जो इससे पहले जो फर्स्ट आए थे उसकी खुशी अलग थी ना।
और हाँ, उसी खुशी अलग थी, आज की खुशी थोड़ा ज्यादा की है।
हाँ।
<laughs> थोड़ा ज्यादा हो रही है ये खुशी भी। और आप भी अपने बहू बेटियों को ऐसे आगे बढ़ाते रहो पूरे परिवार में।
मम्मी जैसे हमारे उस पर बीच बीच में कभी नेगेटिव कमेंट आते हैं कि तुम्हारे पास कुछ काम है नहीं इसलिए तुम ये वीडियो बना रहे हो, तो उन्हें क्या बोलना चाहूँगी, हम खेत का काम करते हैं नहीं करते हैं हम लोग?
हाँ। सब कुछ काम करते हैं और खेत का काम भी करते हैं, घर का झाड़ू पोछा, जो एक औरत है, एक लड़कियां काम करते हैं वो सब मेरे बहू करते हैं। ऐसा कुछ नहीं है, आप गलत कमेंट मत भेजा करो, सब कुछ काम करते हैं। और काम काम के साथ ये भी है, ये नौकरी भी है।
हाँ, नौकरी। हाँ।
जैसे किसी के बहू है, नौकरी वाले होते हैं, अपने बाल बच्चों को छोड़ के, अपने घर परिवार को छोड़ के दूर दूर किराए में जाते हैं। मेरे बहू बहू का ऐसा नहीं है, घर का काम भी करे, हमको खाना पीना भी खिला रहे हैं, कपड़े भी धो रहे हैं, फिर साथ में ये नौकरी भी। चलो सबको मेरा आशीर्वाद है और आप भी ऐसे तरक्की करो, और जिसके सास ससुर देख रहे हो ये चैनल को तो आप भी अपने बहुएं को सपोर्ट करो और उनको बंदे मत बना के रखो। सब सब नहीं जिसकी चॉइस है, जो करना चाहता है तो उनको करने दो, मत रोको।
हाँ, किसी की। तो अभी ना मम्मी पापा ने बहुत प्यारी सी बात आप लोगों के साथ शेयर की, बहुओं पर पाबंदी मत लगाओ बेटों पर। और लेकिन ये भी ना अपनी अपनी चॉइस होती है, अगर जिसको ब्लॉग बनाने का इंटरेस्ट है तो उन्हें बता बनाने दीजिए। जो भी अभी मुझसे भी बड़े अंकल आंटी बहुत देखते हैं वीडियो आंटीज, तो मुझे देखिए काफ़ी लोगों को मोटिवेशन भी मिला है और मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी करते हैं। और हाँ, जो नए क्रिएटर है ना, मैं उनको एक और बात बता देती हूँ अभी, अगर आप अपने अपने चैनल से वॉच टाइम बढ़ेगा करके अपनी वीडियो मत चलाना, फिर भी आप दूसरा अकाउंट बना लेना तो, लेकिन अपने जो जिस चैनल से आप वीडियो पोस्ट करते हो ना, उससे अपनी वीडियो मत चलाना, ये आप पर डिफेक्ट पड़ता है। और बहुत अच्छी बात है। बाकी तो आप हमारे अभी मैं ट्रू वे टैग के सेटअप पे बैठी हूँ, बाकी आप उस पर वीडियोस देख सकते हैं। और यूट्यूब ने एक बहुत चीज़ें नई नई की है, तो ट्रू वे टैग करके हमारा चैनल है, उसे सब्सक्राइब करना और उस पर आपको ना यूट्यूब से रिलेटेड सारी वीडियो मिलेगी। और जिस अगर आपको एडिटिंग में दिक्कत हो रही है, जिस चीज़ में भी दिक्कत हो रही है, आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। बाकी इस तो बस यही था। और आप लोगों के मैं बता देती हूँ, मेरी जो अगर अभी तक सबसे ज़्यादा इनकम आ रखी है, यही आ रखी है इस महीने, 95 से 1 लाख के, पचानवे हज़ार से 1 लाख के बीच में ये आ रखी है। और इससे पहले जब मैं दुकान के लिए लेके आई थी ना सामान, उस टाइम पे साठ से सत्तर के बीच में आई थी, तो उसके बाद बीच में भी आती रही। वैसे मेरी इनकम पर मंथ है लगभग, सही मैं आप लोगों को बताऊँ, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, मेरी वैसे कभी ये ना सब व्यूज पर डिपेंड करता है। अगर आप मेरी वीडियो अच्छी चलने लगी तो इनकम ज़्यादा आएगी और नहीं चलेगी तो इनकम ठीक ठाक आएगी। तो मेरे सबसे कम अभी जो मैं बोल रही हूँ दो तीन महीनों से लगभग, अब क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर बढ़ गए हैं, फिफ्टी के से ऊपर चले गए हैं, छिहत्तर हज़ार हो गए हैं, तो धीरे धीरे करके मेरी इनकम भी बढ़ने लगी है। तो मेरी जो ला सबसे कम इनकम आती है तीस से पैंतीस के बीच में आती है। अभी तीन महीनों का बता रही हूँ मैं, उससे पहले के तो मैंने अठारह हज़ार भी, साढ़े नौ, दस हज़ार ऐसे भी देख रखे हैं कि फर्स्ट इनकम ऐसे आती है करके। और जो बीच में आया था पचास से साठ के बीच में आया था, और अभी बीच में जो लास्ट में आ रखे थे सत्तरी तक पहुंच गया था ऐसी, और अभी जो आ रखी है एक लाख तक, ऐसी पचानवे से एक लाख के बीच में है। तो मैं, मैं, मेरा कोई वीडियो बनाने का वो भी नहीं था, आप लोगों के कमेंट और पर्सनली मुझसे बहुत सारे लोगों ने पूछा था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई। और मेरा वीडियो बना, आप ना मेरी फर्स्ट वीडियो जाके द- जरूर देखिएगा, आपको बहुत हंसी आएगी।
बोलने का ही तरीका नहीं था पहले, बड़ी शिका शिका करके वो आपके मिस्टर जी ने, हाँ, मेरे बेटे शिका शिका करके आज तो परफेक्ट बोलने लगे।
<laughs> हाँ। मेरे बेटे ने।
फर्स्ट वीडियो देखना इसकी ना, आपको समझ में आ जाएगा। हाँ बोलना क्या होता है, धीरे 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 बोल के अनुभव आ जाता है।
हाँ। जो नए क्रिएटर है ना वो, हाँ आप लोग ये मत सोचना कि मैं पहले से ही इतना अच्छा बनाती थी, इतनी अच्छी वीडियो बनाती, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ।
अगर आप मेरे फर्स्ट वीडियो दे, आजकल हम देखते हैं ना मम्मी हम लोग, मुझे खुद हंसी आती है उस पर मैं बार बार क्या बोलती थी तो गाइज गाइज गाइज, इतने बार गाइज बोलती थी, जितने बार तो मैं उससे ज़्यादा तो मेरी बातें कम होती थी, गाइज ज़्यादा होता था। हाँ तब भी लोगों ने, और ना एक और बात बोलना चाहती है, लोग ना काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि आप तोतली हो करके, हाँ मेरी कभी कभी निकल जाते हैं, सब लोग होते हैं, किसी न किसी में कुछ ना कुछ कमी होती है और मैं अपनी कमी को छिपाऊंगी नहीं, मैं आगे ले जाऊंगी। मेरा बोलना ही ऐसा है, मैं जैसे आप लोग सोचते होंगे वीडियो में कभी पहाड़ी बोलती है कभी हिंदी बोलती है, मैं रियल लाइफ में भी ऐसी बोलती हूँ। और मम्मी भी, मम्मी को भी पहाड़ी आती है, बट मम्मी को ना मेरे साथ हिंदी में बोलने की आदत है, तो कभी कभी मैं मम्मी के साथ पहाड़ी में बोल जाती हूँ तो मम्मी भी पहाड़ी में बोलती हैं। और जो भी रियलिटी है मैं आपको सब चीज़ वही दिखाती हूँ। तो अभी ना देवरानी जी लगा लो, फैमिली इसी को बोलते हैं, रियल में बताओ तो ये खाना बना रहे थे, मैं झूठ भी नहीं बोलूंगी कि ये बैठे थे या फोन कर रहे थे करके। इन्होंने बोला आप लोग वीडियो बना लो, मैं खाना बना लेती हूँ, तभी तो जॉइंट फैमिली हुई ना। और आप लोगों के सारे बहुत सारे कमेंट आ जाते हैं कि आपकी देवरानी दिखती है नहीं, आप उनको लेते हो नहीं, आप लोग आपस में बात करते हो नहीं, ये सच है?
<laughs> नहीं।
<laughs> आप लोगों को क्या पता हम कितने गप्पे मारते हैं मम्मी, हम तीनों ना फ्रेंड के जैसे रहते हैं। तो ये इनकम आ रखी है देवरानी जी के आने के बाद भी सा वैसे जब ना मेरी फर्स्ट ज़्यादा ज़्यादा इनकम आई ना, इनकी शादी की वीडियो वायरल हुई धीरे धीरे करके, तब आई थी। <laughs> मम्मी ने हमको दे दिया। तो मतलब जब मेरे थर्टी फोर, उससे पहले मेरे तीस चालीस आते थे, तो धीरे धीरे करके फैमिली में, क्योंकि ये हो जाता है ना कोई नया मेंबर जुड़ता है जब, तो आप लोग भी इंटरेस्टेड हो जाते हो वीडियो देखने के लिए कि देवरानी जेठानी आजकल कर क्या रहे हैं। क्योंकि आजकल के ज़माना ये है कि देवरानी जेठानी एक दूसरे के साथ ज़्यादा बोलते हैं नहीं, रियली बात ये है ना, ज़्यादा झगड़ा, बट हम ऐसे कभी नहीं होंगे। आप लोगों के नेगेटिव कमेंट, आप नेगेटिव कमेंट कर करके हमें मोटिवेट मत करना अलग होने के लिए।
डिमोटिवेट।
आप लोग ना नेगेटिव कमेंट करके ना हमें डिमोटिवेट मत करना, हम लोग ऐसे ही ज्वाइन रहना चाहते हैं पूरी फैमिली। आप लोग बोलते हो ना कितना मस्त लगता है जब आप चारों घूमते हो, तो आप लोगों को प्यार सपोर्ट ऐसी ही रहे। तो थोड़ा सा इनसे भी पूछ लेते हैं ना, इनको भी बोलने का मौका दे देते हैं।
मैं क्या बोलूँगी? सबसे पहले आप सभी को बहुत ज़्यादा thank you है, क्योंकि दीदी के ब्लॉग, दीदी अब पहले से ब्लॉग बनाती थी, मैंने शादी के बाद ही स्टार्ट किया है, तो दीदी को देख के ही मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की है। तो मैं दीदी को भी thank you बोलती हूँ, अपनी फैमिली को भी thank you बोलती हूँ, क्योंकि इनकी सपोर्ट की वजह से मैं ऐसा कर पा रही हूँ, वरना मुझे तो बोला कैमरे में जाने में शर्म आती थी। आपने देखा होगा मेरा फर्स्ट ब्लॉग जिसमें मैं बहुत शर्मा भी रही थी। तो अब हमारी इनकम भी आने लगी है, तो हमें काफ़ी खुशी भी होती है और फैमिली पूरी सपोर्टेड है, तो उसमें तो हम काफ़ी खुश हो जाते हैं, तो अच्छा लगता है। और आप लोग मेरी वीडियो भी, आपने, आप लोग मेरी वीडियो पे कमेंट करते हो कि आपकी जेठानी आपके ब्लॉग पे नहीं दिखती है, और दीदी के उस पर कमेंट करते हो आपकी देवरानी आपके ब्लॉग पे नहीं।
ये झगड़ाने वाली बात।
हाँ, ये झगड़ाने वाली बात होती है, बट हमारा ऐसा कुछ नहीं रहता है। जब दीदी मायके वायके जाती तभी मैं ज़्यादातर ब्लॉग बनाती हूँ, आप लोग देखते ही होंगे। हम लोग एक ही फैमिली से हैं तो हम लोग घूमने भी साथ ही जाते हैं, क्योंकि आप लोग को हमारे साथ जाना ही अच्छा लगता है। फिर हम साथ की वीडियो बनाते हैं, आप लोग बोलते हो कि एक ही जैसी वीडियो बना रही है। और मैं घर का डेली इसलिए नहीं बनाती हूँ क्योंकि दीदी तो आप बनाते रहती हैं, घर में एक ही किचन है, सब कुछ काम एक ही होता है, तो मैं डेली ब्लॉग नहीं बना सकती हूँ। दीदी के ब्लॉग पे आप देख ही लेते हो, इसलिए मैं डेली ब्लॉग नहीं बनाती हूँ। कभी कभी बना लेती हूँ, कभी दीदी कहीं गए होते हैं या मायके गए होते हैं तो तभी मैं ब्लॉग बनाती हूँ। तो फिर से आप लोग को बहुत बड़ा थैंक यू. तो पहले जब दीदी लोग दीदी ब्लॉग बनाना स्टार्ट किया तो उनके मिस्टर जी ने उनको ब्लॉग बनाना सिखाया है, तो उसी तरह मेरे हस्बैंड जी ने भी मुझे सपोर्ट करके मुझे हर चीज़ बोलना वही सिखाते हैं। और मम्मी पापा भी काफ़ी सपोर्टिव। तो मैं पापा से या मम्मी दोनों से पूछना चाहती हूँ कि उनकी दोनों बहुएं ब्लॉगर है तो उनको कैसा लगता है?
मेरे को बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है।
बोलो। अच्छा लगता है। मेरा आपको कैसा लगता है दोनों बहुएं ब्लॉगर है?
<laughs> क्या? मेरे को भी अच्छा लगता है।
और हम लोग ब्लॉगिंग करते हैं तो काम में कोई दिक्कत होती है?
नहीं, कुछ दिक्कत नहीं होती है, अपने टाइम में काम भी हो जा कर लेते हैं और ब्लॉग भी बना लेते हैं।
तो अभी देवरानी जी ने भी आपको बता दिया जो भी रीजन होता है हमारी वीडियो में आने का नहीं आने का। तो गाइस बस यही सब चीज चीज़ें आप लोगों को बतानी थी। बाकी पहाड़ की ज़िंदगी कितनी मुश्किल है आपको पता ही है, काम के साथ साथ वीडियो बनाना ना बहुत नामुमकिन जैसी चीज़ है, बट हम लोग पॉसिबल आप लोगों के लिए करते हैं। तो गाइस आज की वीडियो बस इतनी ही थी इनकम से रिलेटेड। आई होप आपको सारे क्वेश्चन के आंसर मिल गए होंगे जो भी आपके इनकम से रिलेटेड थे। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं, क्योंकि वीडियो ना छोटी सी बनाऊंगी सोचा था, बट काफ़ी ज़्यादा लंबी होगी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ढेर सारे इसको शेयर कीजिए। तो गाइस मैं मिलती हूँ आपको जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और अपना ख्याल रखें। बाय बाय, जल्दी मिलेंगे।
बाय बाय,
हाँ।
कल सुबह।